हेलो ऑल, मैं Dr.Ashwini Kailas Sonawane, Disha Homeopathyclinic, Shevgaon, जिला अहमदनगर। आज हम लोग अभी नेक्स्ट रेमेडी करने वाले हैं एक केस के साथ। तो ये जो केस है एक डॉक्टर की ही केस है, वो एक हॉस्पिटल में, बड़े से हॉस्पिटल में आर में आर एम ओ है। तो इनको ना ये प्रॉब्लम है कि उनको डैंड्रफ हो गया है और उस डैंड्रफ की वजह से उनको पिंपल्स आए हैं पूरे उनके जो फोरहेड है उस पर। तो उन्होंने बहुत सारी ट्रीटमेंट ली है एलोपैथी की, फिर भी वो नहीं जा रहे हैं। उनका जो बोलने का तरीका वगैरह है ना वो सब मैं बता दूंगी अभी। तो इन्होंने ये बताया और ये बताने के बाद केस स्टार्ट हुई। तब तक मेरा कैमरा ऑफ था, लेकिन मैंने <coughs> तो केस ऐसे आगे बढ़ी। फिर बाद उन बाद में उन्होंने बोला कि जब भी मैं हॉस्पिटल में रहता हूँ, मुझे नाइट शिफ्ट रहती है, तो मुझे मेरे घर वालों की बहुत चिंता लगी रहती है। तो फिर मैंने बोला कि चिंता मीन्स क्या? तो वो बोले कि आ, कौन से वर्ड में चाहिए आपको एग्जैक्ट, वो बताइए मुझे। तो फिर मैंने बोला कि चिंता मतलब क्या चलता है आपके दिमाग में, ये वो बताओ मुझे। तो बोले कि आप ये समझ सकते हैं कि होमसिक, मुझे मैं होमसिक हूँ ज़्यादा, ऐसा। आपको कैसे कौन से वर्ड में प्रॉपर वर्ड बोलिए, आपको कौन से प्रॉपर वर्ड में चाहिए? तो फिर वो बोले कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं घर पर चाहूँ चाहिए, मैं घर पर रहना चाहिए मुझे ऐसा। फिर मैंने पूछा कि मीन्स आपको घर पर रहना पसंद है? तो वो बोले हाँ हाँ ऐसा ही। तो फिर बीच में वाइफ बोली कि उनको ऐसा कुछ नहीं, उनका ऐसा है कि वो फिज़िकली सिर्फ घर पर चाहिए, मीन्स वो काम कुछ नहीं करते, सब हम लोग ही करते हैं, लेकिन उनको ऐसा लगता है कि फिज़िकली वो घर पे चाहिए, बस इतना ही है उनका। हाँ, तो पेशेंट बोला हाँ ऐसा ही है, और मुझे क्या लगता है ना कि शाम के टाइम पे ना सब लोग घर पे चाहिए, कोई भी घर के बाहर गया ना तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं हो रहता ये, तो मैं बहुत चिढ़ जाता हूँ। मैं मुझे ऐसे लगता है कि शाम के वक्त पर सब लोग एक साथ रहे, गप्पे मारे, या फिर ए, जो दिन भर कुछ हुआ है वो सब बोले ए, एक दूजे के साथ, ऐसे मुझे लगता है। मेरा स्वभाव ना ज़रा सा ज़्यादा ही चेष्टा करने का है, तो ज़्यादा मैं जेस्टिंग करता हूँ लोगों के साथ, मुझे बहुत एक पसंद है। मेरे घर में सब लोगों के साथ मैं ऐसा करता हूँ, मेरी छोटी बच्ची उसके साथ, मेरे माँ के साथ, सिर्फ मेरा वो एक बड़ा भाई है ना उसके साथ नहीं चलता, उसे पसंद नहीं है, लेकिन बाकी सब लोगों के साथ, मेरे दोस्त भी रहेंगे उनके साथ भी बहुत चेष्टा मश्करी चलती हम लोगों की। तो बीच में वाइफ भी बोली कि हाँ ये लोग जब जब ये लोग जब आते हैं ना एक साथ तो इतना हंसते इतना हंसते ना, बाप रे बहुत हंसते ये लोग। मैं सोचती हूँ कि इतने देर तक ये लोग कैसे हंस सकते हैं। तो फिर पेशेंट भी बोले हाँ हाँ मैं ऐसा ही हूँ, मैं बहुत लोगों के चेष्टा मस्करी करता हूँ। इवन जो मैं जहाँ काम करता हूँ उस जगह पर जो सीनियर लोग हैं उनके साथ भी मैं चेष्टा मस्करी कर लेता हूँ, इतना है मेरा, लेकिन वो मुझे कुछ बोलती नहीं। ये तो मेरा स्वभाव ही है मैडम, मैं क्या करूँ अभी।
तो अभी मेरा ये जो स्वभाव है ना, सब सब लोगों को पता चल गया है चल गया है अभी। तो उनको भी अभी पता चला है कि ऐसा है तो उनको भी कुछ नहीं लगता अभी। तो फिर मैंने पूछा कि आपको टेंशन लेना बिल्कुल पसंद नहीं क्या? फिर वो बोले हाँ हाँ मुझ मैं बिल्कुल टेंशन नहीं लेता हूँ। और बीच में वाइफ भी बोली कि हाँ ये इनको ना बिल्कुल टेंशन नहीं लेते ये सब सब कुछ मैं ही करती हूँ। तो पेशेंट बोले कि हाँ वैसे भी नहीं, लेकिन सीरियसनेस में मैं बहुत देर तक सीरियस नहीं रह सकता। हाँ किसी के साथ अगर आ, कुछ झगड़ा हो गया वगैरह हो गया तो ठीक है, होता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि फटाक से हम लोग को ना एक साथ घुल मिल के बात करनी चाहिए और मैं करता भी हूँ। लेकिन ऐसा भी है कि मेरे आजू बाजू में ऐसा एक भी पर्सन नहीं है कि जिसके साथ मेरा वाद नहीं हुआ है। वाद विवाद होता ही है, मेरे सब लोगों के साथ वाद विवाद होके गया है अभी, लेकिन मैं बोलता भी हूँ फिर से। ये जो होता है ना, तो ये मैं पकड़ के नहीं बैठता, मैं भूल जाता हूँ तुरंत। हाँ तो फिर मुझे जब एंगर आता है ना तो वो बहुत डेंजरस रहता है। पहले था, अभी नहीं है, लेकिन ऐसा है होता था। तो फिर मैं बहुत चिड़चिड़ा हो जाता तो जाता हूँ और जब मुझे एंगर आता है ना तो फिर मैं जो भी मेरे हाथ में चीज़ें रहती ना वो मैं फेंक देता हूँ। ऐसे मेरा एंगर था, अभी बहुत कम हो गया ये। अगर मेरे कांटेक्ट में दस लोग हैं तो मेरे नौ लोगों के साथ झगड़े हो गए होते हैं, तो उन लोगों के साथ मेरा वाद विवाद हुआ होता ही है। एक माइनस हो सकता है, हो सकता है, ऐसा एक भी नहीं है कि जिसके साथ मेरा झगड़ा नहीं हुआ है या फिर मैंने उसके साथ वाद विवाद नहीं किया है। भले ही मैं कहीं पर भी रहूँ, मेरे जॉब के जगह पर रहूँ, मेरे घर में रहूँ या फिर मेरे रिलेटिव्स में रहूँ, सब लोगों के साथ मेरा वाद विवाद हुए होके गया ही है। अभी तो मुझे इतना एंगर आता ही नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत अभी शांत हो गया हूँ, कि क्यों होगा ये मुझे पता नहीं अभी। तो ये जो मेरी वाइफ है ना, उसके साथ भी मेरे बहुत झगड़े हो चुके हैं पहले। उन उसके साथ मुझे बहुत झगड़े हो, हो, हुए हैं, मैं उसको बहुत बोलता भी था, ऐसे था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। मुझे ना ड्रीम्स बिल्कुल भी नहीं आते। मुझे कितना भी कुछ हो, टेंशन हो, कुछ भी हो, मैं मैं किसी चीज़ का कितना भी आ, क्या बोलते हैं उसको, मुझे ना आ, कुछ भी टेंशन हो, कुछ भी हो, लेकिन मुझे ड्रीम्स कभी भी नहीं आते, एक भी ड्रीम नहीं आता मुझे। अगर मैं रात भर जागा और पंद्रह मिनट में अगर नींद लूँ तो भी मैं बहुत फ्रेश हो जाता हूँ, मेरी स्लीप बहुत रिफ्रेशिंग हो जाती है। नाइट ड्यूटी जब होती है ना तो ऐसा होता है कि मैं नाइट ड्यूटी में पेशेंट हो अगर ना हो, मैं बिल्कुल भी नहीं सोता, मुझे नींद नहीं आती। तो फिर मैंने बोला कि ऐसा क्यों, मीन्स आपको ऐसा लगता है क्या कि आपकी वो ड्यूटी है वगैरह? तो वो बोले ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मुझे मेरा घर छोड़ के कहीं पे भी नहीं नींद नहीं आती और मुझे ऐसे लगता है कि घर पे जाना चाहिए।
तो फिर मैंने बोला कि आपको अभी ये डैंड्रफ है, ये भी पिंपल्स आ रहे हैं, तो इसके वजह से क्या लग रहा है? तो बोले ये फर्स्ट टाइम हो गया है, ये मेरे लाइफ में मुझे फर्स्ट टाइम हो गया है। तो वाइफ की तरफ के देख के, तो हाँ हमने वो टैंकर लिया था ना पानी का, बाहर से बाहर से पानी मंगवाया था। तो पानी मंगवाने के बाद क्या हुआ, सब लोगों को हो गया था। मेरी जो लड़की उसको भी हो गया था, उसको भी आपके पास से ट्रीटमेंट लिया तो उसका गया, घर वालों के सब लोगों का गया, लेकिन मेरा ही नहीं जा रहा है। मैंने मेरा क्यों नहीं जा रहा है ऐसे मुझे लग रहा है। ऐसा है कि मेरी जो स्किन है ना वो समर में बहुत ग्लो करती है और विंटर में ख़राब हो जाती है, मीन्स थोड़ी सी ब्लैक ब्लैकिश हो जाती है। बाकी लोगों का उल्टा होता है, मेरा ऐसा है। तो वाइफ बीच में बोल रही कि वो आइस पैक लगाते वैसे वगैरह वगैरह कुछ बोल रही थी। तो वो बोले हाँ मैं मेरी सब जो केयर लेता हूँ मेरी स्किन की, मेरी सब सब केयर में लेता हूँ, पानी ज़्यादा पीता हूँ, मैं मेरी हे, हेल्थ की भी बहुत केयर लेता हूँ। लेकिन अब क्या हुआ है ना कि मुझे मैं थक गया हूँ अभी, वो जा ही नहीं रहा है, ऐसे हुआ है मैं मेरा भी ये। लेकिन अभी क्या हो गया हो गया है ना, मैं इससे बहुत हैरान हो गई हूँ, मुझे ये जा ही नहीं रहा है, अभी क्या करूँ, ये क्यों हो रहा है ये। तो फिर मैंने ना फ्लुकेनोजल खाई, इकेनोजल खाई, बहुत नहीं खाई हाँ, थोड़ी थोड़ी खाई मैंने, एक दो बार खाई, खानी चाहिए इसलिए मैंने एक दो बार खाई सिर्फ। Okay, this is the case, ये केस है और अब हमें इस केस का एनालिसिस एंड इवैल्यूएशन करना है। ओके, तो अभी आगे कैसे बढ़ना है केस में, ये तो हो गई केस। तो अभी क्या करना है कि हमें रूब्रिक्स कैसे लगाना है पेशेंट को। पहले तो पहली बात ये है कि पेशेंट को हमें समझ के लेना है कि पेशेंट ऐसा क्या बोल रहा है, क्यों बोल रहा है। ओके, तो उसके बाद हमें रूब्रिक्स लगाने हैं। तो इस पेशेंट, इस केस में कैसा है कि स्टार्ट ऑफ द केस बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई कौन सी भी केस हो तो स्टार्टिंग ऑफ द केस को बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। तो इस केस में भी स्टार्ट ऑफ द केस में पेशेंट ने क्या बोला कि किस वर्ड में चाहिए आपको, प्रॉपर वर्ड कौन से है। तो ये पहले मुझे समझा नहीं, तो पहले मैंने ये इसका कुछ भी नहीं लिया। आगे केस बढ़ती गई, तो आगे जब केस बढ़ती गई तो इस केस में थ्रू आउट क्या था कि ये पेशेंट को क्या लगता है कि मैं मैं घर पर रहना चाहता हूँ, मुझे ऐसे लगता है कि मैं घर पर नहीं हूँ तो मुझे मैं घर पर रहूँ, ये ये पूरी केस में था उसके, और ये इम्पोर्टेंट था, पी क्यू आर एस था, एस एस यू पी था हमारे लिए। तो ये हमें पकड़ना है, तो इसके लिए हमें अभी रूब्रिक ढूंढना है। तो ये क्या है पेशेंट का, ये डिल्यूजन है, बराबर है। मीन्स पेशेंट को ऐसे लगता है, ऐसा है नहीं, लेकिन इसका भ्रम है ये। तो ये ये रूब्रिक क्या है, delusion home away from home he is must get there. Means उसे ऐसे लगता है कि मैं घर से बाहर हूँ और मुझे घर पर रहना चाहिए। ऐसा इतना मस्त रूब्रिक दिया है रेपर्टरी में। पेशेंट हमें सी पेशेंट ने हमें ये रूब्रिक सीधा सीधे बोल दिया है, सिर्फ हमें ये करना है कि हमें सिर्फ रेपर्टरी में जाके ढूंढना है। हमारी रेपर्टरी इतनी अच्छी से लिखी हुई है कि हमें कुछ करना ही नहीं है। उन मेंटोर्स ने हमारे लिए इतना कुछ करके गए वो लो, लोग कि हमें सिर्फ ढूंढ के वो लगानी है, इतना ही काम हमें करना है, ऐसे मुझे लगता है। तो आगे क्या होता, थ्रू एंड थ्रू केस में क्या है कि जेस्टिंग, ये क्या बोला जेस्टिंग, ये भी मॉर्बिड है, वो सब लोगों के साथ जेस्टिंग करता है, ओ, कोई भी हो, ऐसे नहीं होता है ना कि हम किसी के भी साथ जेस्टिंग करते हैं, किसी के भी साथ ये जेस्टिंग करता है। तो इसके लिए क्या रूब्रिक लिया, जेस्टिंग। बड़े बड़े रूब्रिक, बड़े रूब्रिक है, लेकिन बड़े बड़े रूब्रिक लेके भी हम लोग रेमेडी तक आ सकते हैं। इसीलिए ऐसा कुछ नहीं कि हम लोग छोटे से ही रूब्रिक, कम रेमेडीज़ के रूब्रिक लेंगे तभी हम लोग रेमेडी तक पहुंच सकते हैं, ऐसे कुछ नहीं होता है। तो फिर जेस्टिंग लिया, और आप बिलीव नहीं करेंगे, ये दो रूब्रिक लगा के हम सिर्फ पांच रेमेडीज़ पे आ गए हैं अभी, पांच रेमेडीज़। हमारे इतने सारे रेमेडीज़ में से हम लोग पांच पर आ गए, Bryonia, Lachesis, Opium, Calcarea, Hyoscyamus, ये पांच रेमेडीज़ पे आ गए। तो अब हमें आगे सोचना है। तो इसने क्या किया, स्टार्ट ऑफ द केस कि आपको कौन से प्रॉपर वर्ड में चाहिए, और लास्ट ऑफ द केस इसने गोलियां कैसे खाई पेशेंट ने, थोड़ी थोड़ी खाई। इसका मतलब क्या है, खुद डॉक्टर है तो थोड़ी थोड़ी गोली खा के जा सकता है क्या ये फंगल इन्फेक्शन हो या कुछ भी हो, ये नहीं जा सकता ना, लेकिन गोली थोड़ी थोड़ी क्यों खाई होगी? तो ये पेशेंट को फियर है, किसका फियर है, इंजुरी का फियर है, पॉइजन का फियर है, इसीलिए इसने ये गोली थोड़ी थोड़ी खाई है। अगर हम लोग तीसरा रूब्रिक लगाएंगे, fear injury being injured, means इसको इंजुरी होने का फियर, इसके लिए, इसके वजह से ये गोलियां कम कम खा रही है। तो हम लोग जब तीसरा रूब्रिक लगाएंगे तो हम लोग आएंगे हायोसाइमस के। तो हम लोग बिलीव नहीं कर सकते, इतना वाइवेशियस टाइप का बंदा है, इतना जेस्टिंग वाला है, ये बंदा हायोसाइमस हो सकता है। तो इनको मैंने हायोसाइमस थर्टी के थ्री डोसेज दिए थे और उसके बाद उनके सारे कंप्लेंट्स गए। तो हम लोग जब डिफरेंट रिसोर्सेज से हायोसाइमस जब स्टडी करेंगे तो बहुत जगह पर हायोसाइमस ऐसे दिया है कि जैसे हमें ये लैकेसिस की तरह लग सकता है। तो क्यों लग सकता है, तो उसका जो लोक्वेशियस नेचर है इसके वजह से, और बहुत कम्युनिकेटिव भी लगता है हायोसाइमस हम लोगों को। तो ये जो रूब्रिक है उसके लिए रेट्रो में मैंने जब स्टडी किया इस रूब्रिक्स का, तो बहुत से रूब्रिक्स में मुझे ये मिला। तो जब मैंने मर्फी में देखा तो मर्फी में ये हायोसाइमस इगोस्टिकल हॉटी में है। तो हम लोग सिंथेसिस में देखेंगे तो ये सिंथेसिस में नहीं है, लेकिन हायोसाइमस इगोस्टिकल हॉटी में भी है, ये पेशेंट में भी था ऐसा। गॉसिपिंग में है और कॉम्प्रिहेंशन ईजी।
कॉम्प्रिहेंशन एक्सेट्रा इजी एक्यूट ऐसे भी है, जो हमें कम्युनिकेटिव लगता है वो कॉम्प्रिहेंशन इजी भी हो सकता है। एक्सट्रोवर्टेड होता है हायोसाइमस। हमें सिर्फ ये पता होता है कि हायोसाइमस फियर में रहता है, लेकिन हायोसाइमस हमें लैकेसिस की तरह भी दिख सकता है, वाइवेशियस रूब्रिक में भी है ये। और मर्फी में ही जाएंगे तो मर्फी में सोशिएबल में भी हायोसाइमस दिया हुआ है। तो हमें आ, कौन सी भी रेमेडी की इमेज फिक्स नहीं करनी है, हमें पेशेंट आएगा उसको देखना है, समझना है, समझ के उस पर रूब्रिक लगाने हैं और पेशेंट को मेडिसिन देना है। फियर बिट्रेड में ही हायोसाइमस आएगा, ऐसे कुछ नहीं होता। वाइवेशियस में आ सकता है, जेस्टिंग में आ सकता है, सोशिएबल में भी आ सकता है, लेकिन <clears throat> हमें वो सोच समझ के उसका मेडिसिन देना है। और एक इस केस में ये था कि मैं भूल गई थी वो बोलना कि ये जो पेशेंट है इसका क्या बोला इसने कि दस लोगों में से नौ लोगों के साथ मेरा वाद विवाद होके गया है। तो इसके लिए मैंने फिर सर्च किया रेपर्टरी में, तो मर्फिन में ही मुझे ये रूब्रिक मिला कि ब्रॉल। उसका मीनिंग है, जब मैंने उसका मीनिंग देखा तो उसका मीनिंग है a noisy fight among a group of people usually in a public place. Means इसका जो है इसका सब लोगों के साथ वाद विवाद होके गया है और इसमें सिंगल हायोसाइमस दिया है मर्फी में। मीन्स हमारे रिपर्टनीज कितनी मस्त है ना, हमें सिर्फ देखना होता है और पेशेंट भी हमें जैसा है वैसे बोलते हैं, सिर्फ हमें ढूंढना है।